हेलो एवरीवन, मैं अरविंद genuine classes में आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में आपसे बात करूंगा राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड कक्षा 10वीं 12वीं की बोर्ड परीक्षा कब से होगी, कब जारी होगी आपकी डेट शीट, साथ ही मैं बात करूंगा कब आपका टाइम टेबल जारी होगा। इसके अलावा कक्षा 5वीं कक्षा 8वीं बोर्ड की परीक्षा इस सत्र में होगी नहीं होगी, होगी तो कब होगी, इसकी डेट भी बताने वाला हूँ, उसके फॉर्म के बारे में बताने वाला हूँ, कब से आपके कक्षा 8वीं और 5वीं के फॉर्म की फॉर्म स्टार्ट होंगे। इसी के साथ मैं चर्चा करूंगा आपके कक्षा पहली से लेकर 8वीं तक की जो है ऑफलाइन पढ़ाई कब से शुरू होगी, इनके लिए कब से आपकी स्कूल ओपन होगी। तो इन सभी टॉपिक्स पे बात करने वाला हूं, तो पैसेंस बना के वीडियो को एंड तक देखते रहें और जिस तब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाइस वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो जैसा कि आप सभी को पता है कक्षा 9वीं से लेकर 12वीं तक के लिए जो पढ़ाई है वो स्टार्ट होने वाली है। अट्ठारह जनवरी से राजस्थान प्रदेश में आप सभी की स्कूल ओपन होने वाली है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे उनकी एग्जाम की। अगर मैं एग्जाम की बात करूं कि कक्षा 10वीं और 12वीं की जो बोर्ड परीक्षा है इस सत्र में कब से होगी, काफी बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि सर इस सत्र में एग्जाम होगी या नहीं होगी, होगी तो लेट होगी, जल्दी होगी, कब होगी। तो उन सभी को मैं बताना चाहता हूं कि अब जो आप ये सोच रहे हो, आपके दिमाग में जो ये विचार आ रहा है अभी भी, उसको बंद कर दो। अब ये निश्चित है, बिल्कुल फाइनल हो चुका है कि आपकी जो बोर्ड परीक्षा है वो इस सत्र में होगी। और ना केवल बोर्ड परीक्षा, जितनी भी क्लासें हैं जो नॉन बोर्ड क्लासें हैं उनकी भी परीक्षाएं होंगी, पहली बात। दूसरी बात, कक्षा 10वीं और 12वीं की जो बोर्ड परीक्षाएं हैं वो फिक्स हो चुकी हैं, किस महीने में होने वाली हैं वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। तो आपकी जो बोर्ड परीक्षाएं हैं वो मई महीने में होगी। मई मंथ में आपकी बोर्ड परीक्षाएं होने वाली हैं। 15 मई के बाद आपकी एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगी, कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाएं। सिर्फ राजस्थान प्रदेश की बात नहीं, सिर्फ आरबीएसई बोर्ड की बात नहीं, आपकी सीबीएसई बोर्ड, आपके जितने भी स्टेट बोर्ड हैं पूरे इंडिया के अंदर, उन सबकी एग्जाम लगभग मई महीने में स्टार्ट होने वाली है। तो ये अब तक की सबसे बड़ी अपडेट और आप सभी को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है कि आपकी जो एग्जाम है वो मई महीने में होने वाली है। इसके अलावा काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे हैं सर हमारे प्रैक्टिकल एग्जाम कब होंगे, सर हमारे जो यहाँ पर प्रैक्टिकल एग्जाम है हमारे प्री बोर्ड होंगे या नहीं होंगे। काफ़ी बच्चे ये भी पूछ रहे हैं कि इस बार अर्धवार्षिक होगी या नहीं होगी। पहली बात, अर्धवार्षिक एग्जाम आपकी बिल्कुल नहीं होगी, क्योंकि समय नहीं है कि आपके अर्धवार्षिक एग्जाम हो, आपकी हाफ ईयरली एग्जाम हो, वो नहीं होगी, पहली बात। दूसरी बात, प्री बोर्ड एग्जाम, तो आपकी 18 जनवरी से स्कूल ओपन हो रही हैं, आपके स्कूल लेवल पर आपके प्री बोर्ड हो सकते हैं। तो पहली बात तो जो मेन यहाँ पर ध्यान केंद्रित रहेगा स्कूल वालों का, या जितने भी टीचर्स हैं उनका, या जितने भी स्टाफ है उनका, वो ध्यान रहेगा आपके सिलेबस को कंप्लीट कराने के लिए। हो मतलब कि सिलेबस कम है, हम सभी को पता है कि सिलेबस कम है, 60% सिलेबस है, 60% सिलेबस है, लेकिन ये भी कम नहीं है, ये भी कम नहीं है, इसको भी एक समय पर कंप्लीट कराना होगा, क्योंकि आपकी एग्जाम तो फिक्स है, मई में होने वाली है।
तो अगर 18 जनवरी से आपकी क्लासेज ओपन होती हैं और आपकी क्लासेज लगती हैं, पढ़ाई शुरू होती है, तो भी करीब तीन साढ़े तीन महीने चाहिए 60% सिलेबस को ऑफलाइन कराने के लिए। काफ़ी स्कूलों ने ऑनलाइन सिलेबस को कंप्लीट करा दिया है और इस सत्र में आपको काफ़ी सरल तरीका आपका जो पेपर पैटर्न होगा, काफ़ी इजी सारी चीज़ें होंगी। इस इसलिए होंगी क्योंकि इस बार आपकी एग्जाम हो जाए, बस किसी भी तरीके से आपकी एग्जाम कंडक्ट हो जाए, क्योंकि बिना एग्जाम के आपको प्रमोट नहीं किया जाएगा, बिना एग्जाम को आपको पास नहीं किया जाएगा इस सत्र में। राजस्थान के शिक्षा मंत्री साहब बोल चुके हैं कि इस सत्र में आपको बिना एग्जाम के पास नहीं किया जाएगा, बिल्कुल पास नहीं किया जाएगा। आपकी एग्जाम होगी, चाहे वो बोर्ड क्लास हो चाहे वो नॉन बोर्ड क्लास हो। बोर्ड परीक्षाएं जो हैं आपकी कक्षा 10वीं 12वीं की वो 15 मई के बाद में स्टार्ट हो जाएंगी। टाइम टेबल अप्रैल के महीने में आपका जारी कर दिया जाएगा। प्रैक्टिकल एग्जाम भी आपकी अप्रैल के महीने में हो जाएंगी। आप सभी को पता है कि देखो आपकी एग्जाम अगर मई में होती है तो आपके प्रैक्टिकल एग्जाम लगभग एक महीने पहले होते हैं, तो अप्रैल महीने में आपके जो प्रैक्टिकल एग्जाम है वो स्टार्ट हो जाएंगे। टाइम टेबल भी लगभग अप्रैल के महीने में आपका जारी कर दिया जाएगा। प्री बोर्ड का तो प्री बोर्ड डिपेंड करेगा कि आपकी स्कूल लेती है नहीं लेती है, वो स्कूल पे डिपेंड करेगा। अर्धवार्षिक एग्जाम बिल्कुल आपकी नहीं होगी और ऑफलाइन पढ़ाई आपकी शुरू हो रही है, बहुत अच्छी बात है आप सभी के लिए। इसके अलावा कक्षा 8वीं और मैं यहाँ पर 5वीं की बात करूं, बिल्कुल इनकी बोर्ड परीक्षाएं होंगी, लेकिन अभी फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। जैसे कोई फॉर्म स्टार्ट होंगे, कोई डेट आती है तो मैं आप सभी को इन्फॉर्म कर दूंगा कि कक्षा 8वीं और कक्षा 5वीं की जो आपके बोर्ड परीक्षा फॉर्म है वो कब से स्टार्ट होंगे और आपकी एग्जाम कब होगी। तो ये बोला गया है कि आपकी जो एग्जाम है कक्षा 8वीं की 5वीं की ये अप्रैल महीने में आपकी कंडक्ट कराई जाएंगी, लेकिन अभी तक आपके फॉर्म नहीं निकले हैं, तो बहुत जल्दी ही आपके फॉर्म निकल जाएंगे और आपकी एग्जाम भी समय पर ही हो जाएगी। कक्षा 5वीं और 8वीं बोर्ड परीक्षा की मैं बात करूं तो आप सभी को पता है कक्षा 5वीं और 8वीं की जो बोर्ड परीक्षाएं हैं वो लगभग 10वीं 12वीं की बोर्ड परीक्षा के आसपास होती हैं। 15-20 दिन का गैप होता है। जैसे कि मार्च में आपकी 10वीं की परीक्षाएं होती थी तो मार्च एंड या अप्रैल स्टार्टिंग में 8वीं की परीक्षाएं स्टार्ट होती थी। अब आपकी एग्जाम हो रही है मई में, तो कक्षा 5वीं और 8वीं की परीक्षाएं इस बार जून मंथ में होने के चांसेस हैं कि हो सकता है कि जून मंथ में या मई एंड में आपकी जो एग्जाम है वो स्टार्ट हो जाए। तो लेकिन एग्जाम सबकी होगी, चाहे बोर्ड क्लास हो चाहे नॉन बोर्ड क्लास हो, सबकी एग्जाम होगी। आपके सत्रांक किस हिसाब से जाएंगे तो आपने जो भी होमवर्क किया है, आपने जो भी टेस्ट दिए हैं, आप जो भी क्लास लिए हैं ऑनलाइन ऑफलाइन, उसी के आधार पर आपके 20 नंबर में सत्रांक जाएंगे। परीक्षा पैटर्न 15 जनवरी के बाद में अपलोड होने वाला है। जैसे ही अपलोड होगा मैं वीडियो बना के आप सभी को बता दूंगा कि किस तरह का आपका पैटर्न रहा है सभी सब्जेक्टों का। प्रत्येक सब्जेक्ट का मैं यहाँ पर आपको पैटर्न बता दूंगा। इसके अलावा आपको मॉडल पेपर भी बता दूंगा। काफी सारे मॉडल पेपर मैंने खुद ने डाल रखे हैं, आप सभी जाएं चैनल पर देखें, काफी अच्छे तरीके से मैंने बता रखे हैं। मोटिवेशनल वीडियोज भी बना रखे हैं आप सभी के लिए, कैसे आप 3 महीने के अंदर 95 प्लस परसेंटेज बना सकते हैं, मार्क्स ला सकते हैं, किस तरह से आप अचीव करें, किस तरह से प्रिपरेशन करें, टाइम टेबल क्या होना चाहिए, कितने घंटे पढ़ें, इन सब पे वीडियो बना रखी है। इन सारे टॉपिक से मैंने वीडियो बना रखी है और मैंने एक सीरीज भी स्टार्ट की है कि आपको रोजाना मोटिवेशन पे एक वीडियो मिलेगी और बहुत जल्दी आपको मिलती रहेगी रोजाना। कल भी मैंने मोटिवेशनल वीडियो बनाई थी कॉलेज वालों के लिए, स्कूल वालों के लिए भी बनाते रहता हूँ और बहुत जल्दी आपके लिए भी एक मोटिवेशनल वीडियोस आने वाली है। तो आप सभी को बताया अठारह जनवरी से आपकी स्कूल ओपन हो रही है कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की। काफ़ी बच्चे कमेंट कर रहे हैं सर हमारी स्कूल कब ओपन होगी, हम कब पढ़ाई, हमारी पढ़ाई कब शुरू होगी। और वो बच्चे कर रहे हैं जिनकी अभी स्टार्टिंग नहीं हुई है, मतलब जिनके लिए नहीं बोला गया है कि आपकी स्कूल ओपन होंगी या नहीं होगी, वो है कक्षा पहली से लेकर कक्षा आठवीं तक के विद्यार्थी। कक्षा पहली से कक्षा आठवीं के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए जो स्कूल ओपन होंगी वो फरवरी मंथ में होने के पूरे पूरे चांस हैं, क्योंकि जनवरी मंथ की गाइडलाइन आ चुकी है और जनवरी मंथ की जो गाइडलाइन है कोरोना को देखते हुए उस गाइडलाइन में अभी सिर्फ इतना बोला गया है कि 18 जनवरी से कक्षा नौवीं से कक्षा बारहवीं तक के लिए आपकी स्कूल ओपन होगी। तो फरवरी की जो गाइडलाइन आएगी उसमें हो सकता है कि आपके कक्षा पहली से आठवीं तक के लिए भी स्कूल को ओपन कर दिया जाए, क्योंकि अगर हम अभी देखना होगा, अभी जैसे स्कूल खुल रही है आपकी जनवरी मंथ में अठारह तारीख से स्कूल ओपन होती हैं, तो अगर केसेस की संख्या नहीं आती है, सारी कंडीशन नॉर्मल रहती है, तो हो सकता है कि आपकी फरवरी मंथ में छोटे क्लासेस के लिए भी स्कूल को ओपन कर दिया जाए। ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट थी आरबीएसई बोर्ड के रिगार्डिंग, आपके स्कूल ओपन के रिगार्डिंग जो मैंने आपको बता दी है। अगर आपको कोई डाउट है, कोई क्यूरीज है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं जरूर रिप्लाई करूंगा। इसके अलावा अगर आपको कोई किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप सजेस्ट करें कि मुझे इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, उस पर जरूर बनाऊंगा, चाहे वो मोटिवेशन हो, किसी टॉपिक पे चर्चा करना हो या कोई भी अपडेट वीडियो हो, मैं जरूर आपको इन्फॉर्म करूंगा, तो आप कमेंट करें। इसी के साथ अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। धन्यवाद।